अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक होंगे, खुशबाश होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी आलू चना चाट, जो कि बनाना बहुत ही आसान है और बहुत मज़े की बनती है। चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने सारा सामान तैयार करके रख लिया, जितनी मकदार में मुझे चाहिए था। आप लोग भी ज़्यादा भी बना सकते हैं, कम भी बना सकते हैं, लेकिन मैं ज़्यादा बना रही हूँ। सबसे पहले एक खुला बर्तन लेंगे और इसमें एक प्लेट बॉयल चनों, चने शामिल करेंगे और एक प्लेट बॉयल आलू जो मैंने ऐसे मोटे मोटे पीसेस में काट लिए, ये शामिल करेंगे। अब इसमें एक प्याज जो बारीक बारीक काटा है, एक टमा, दो टमाटर और चार से पाँच हरी मिर्चें बारीक बारीक काट ली, ये शामिल करेंगे और इनको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब इसमें एक बारीक कटा हुआ खीरा शामिल करेंगे। आप लोगों को जो जो चीज़ पसंद होगी आप लोग आप लोग डाल सकते हैं। अब इसमें हम स्पाइसी शामिल करेंगे, जिसमें जिसमें एक टीस्पून हम नमक शामिल करेंगे, हाफ़ टी स्पून दड़ा मिर्च, एक टीस्पून काली मिर्च और एक टीस्पून चाट मसाला। मैं स्पाइसेस बना रही हूँ, स्पाइसेस आलू चना चाट। आप लोग कम ज़्यादा कर सकते हैं, जिस तरह आप लोगों को पसंद हो। अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे। ताकि मसाला इन पे अच्छी तरह लग जाए। अब हम इसका रायता करते हैं। एक बोल में हम दही लेंगे, इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई गुठली वगैरह ना हो। मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें हरी चटनी शामिल करेंगे, जिसमें मैंने पुदीना और हरी मिर्चें लेके इनको अच्छी तरह कूट लिया, इनका पेस्ट बना लिया। अब ये शामिल करेंगे। रायता मैंने तैयार कर लिया। अब हम इनको सामान में शामिल करेंगे, आलू चना चाट में शामिल करेंगे इस दही को जो मैंने तैयार किया। आप लोग भी इस तरह बना के ज़रूर ट्राई करना, बहुत मज़े के बनते हैं।
अब इनको मिक्स करेंगे अच्छी तरह। ये देखिए कितने मज़े के लग रहे हैं देखने में। ये खाने में और भी टेस्टी थे। आलू चना चाट को मैंने अच्छी तरह मिक्स कर लिया। अब हम और इसमें थोड़ा सा धनिया भी डालेंगे खूबसूरती के लिए। अगर आप लोग गेस्ट आए तो ये आलू चना चाट बना के ज़रूर ट्राई करना, उनको बहुत पसंद आएगी। अब हम इसे डिश आउट करते हैं। ये देखें हमारी चना चाट कितनी मज़े की तैयार हुई है। अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, मेरी वीडियो को लाइक कर ले और कमेंट बॉक्स में लाजमी बताएँ कि आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी। हम मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।